सो, दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Only AiMers आपको कैसे हेल्प करेगा आपकी प्रिपरेशन में एंड कैसे Only AiMers आपको एक स्टेप अहेड लेके जा सकता है आपकी प्रिपरेशन में, राइट। इस वीडियो में हम हर सब्जेक्ट को डिकोड करेंगे एंड देखेंगे हम उसे कैसे कवर करने वाले हैं, हमारी स्ट्रेटजी क्या होगी उस सब्जेक्ट को लेके, राइट। एंड एट लास्ट हम देखेंगे कि आपको रिवीजन बैच मिलेगा कि नहीं अगर आप इस पेड ग्रुप को ज्वाइन करते हो, एंड आपको टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाएगी कि नहीं, and so on. Okay, so हम स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों देखो, CDS 1 2023 में हमारे पेड ग्रुप से 57 क्वेश्चन आए थे एंड CAPF 2023 में टोटल 59 क्वेश्चन आए थे हमारे पेड ग्रुप से, राइट। एंड, एंड देखो ये जो वीडियो है आपकी CDS 2 2023 के पहले बन रही है, तो ऑलमोस्ट 45 टू 50 क्वेश्चन आपको हमारे पेड ग्रुप से इसमें भी देखने मिलेंगे, राइट। तो दोस्तों देखो, हम ये क्लेम नहीं कर रहे हैं कि सारे क्वेश्चन आपको डायरेक्टली देखने मिलेंगे हमारे पेड ग्रुप से, जी नहीं, ऐसा नहीं है कि 57 एंड 59 क्वेश्चन डायरेक्टली आए हैं। आपको कुछ क्वेश्चन डायरेक्टली देखने मिलेंगे एंड कुछ क्वेश्चन इनडायरेक्टली देखने मिलेंगे, राइट। एंड देखो जो भी क्वेश्चन इनडायरेक्टली है आप उस क्वेश्चन का रेफरेंस हमारे एमसीक्यू से ले सकते हो जो कि हमने फ्रेम किया था। लाइक आप उस क्वेश्चन से उससे एलिमिनेट कर सकते हो या फिर आप उस क्वेश्चन के नॉलेज के बेसिस से आप उस क्वेश्चन को राइट करके आ सकते हैं जो कि आपके एग्जाम में आए हुए हैं, राइट। एंड दोस्तों अगर आपको बिलीफ नहीं है तो आप हमारे चैनल Only AiMers को विजिट कर सकते हो। आप जब फाइल सेक्शन में जाओगे तो वहां पे आपको दो पीडीएफ मिलेगी CDS 1 एंड CAPF की, तो आप वहां से क्वेश्चंस को देख सकते हो, राइट। एंड देखिए जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं 57 एंड 59, ये क्वेश्चन हमने खुद फ्रेम किए हैं, लाइक एमसीक्यू बेसिस पे सारे, कोई भी लेक्चर नहीं है, कोई भी पीडीएफ नहीं है, सारे के सारे एमसीक्यू के बेसिस पे हैं। तो सोचिए हमने कितने सारे एमसीक्यू आपसे प्रैक्टिस करवाए होंगे, राइट। सो देखो फर्स्ट सब्जेक्ट हम उठाते हैं पॉलिटी, एंड अब इसको डिकोड करते हैं हम आपको क्या-क्या प्रोवाइड करेंगे हमारे पेड ग्रुप में, राइट। तो देखो पॉलिटी में हम लक्ष्मीकांत को फॉलो करेंगे एंड इसमें हम chapter wise MCQ, chapter wise PYQ, like हर चैप्टर का आपको पीवाईक्यू प्रोवाइड किया जाएगा एंड साथ में ही आपको चैप्टर वाइज पीवाईक्यू एनालिसिस भी प्रोवाइड किया जाएगा। आपको ये तो समझ में आ गया होगा, राइट। लेकिन आप ये दो में कंफ्यूज हो रहे होंगे हम कैसे प्रोवाइड करेंगे। वेट, मैं आपको दिखाता हूं। तो दोस्तों देखिए ये हिस्ट्री का एनालिसिस है, ऐसे ही हम आपको history, science, geographic and polity का प्रोवाइड करेंगे। Chapter wise PYQ, chapter wise MCQ तो हम प्रोवाइड करेंगे, साथ में ही चैप्टर वाइज पीवाईक्यू प्रोवाइड किया जाएगा and chapter wise analysis, like जैसे चैप्टर 1 का एनालिसिस हो गया, राइट, ऐसे ही आपको हर एक सब्जेक्ट का प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं, जैसे हिस्ट्री का चैप्टर 1, चैप्टर 2 का उसका पीवाईक्यू, फिर उसका एनालिसिस। ऐसे ही हम जो भी आपके एनसीईआरटी बेस्ड या लक्ष्मीकांत बेस्ड क्वेश्चन आपको यूपीएससी ने पूछे हैं आपसे, वो हम आपको हमारे पेड ग्रुप में ऐसे ही आपको प्रोवाइड करेंगे, राइट। ऐसे ही आपको प्रोवाइड किया जाएगा, ओके। सो दोस्तों आपने देख लिया कैसे हम एमसीक्यू, पीवाईक्यू एंड उसका एनालिसिस को कवर करेंगे हमारे पेड ग्रुप में, राइट। एंड देखिए हम सिर्फ यहीं तक लिमिटेड नहीं रहेंगे, हम कुछ चीज़ें आपको थीम वाइज करवाएंगे जो कि यूपीएससी आपसे पूछता रहता है उस पर क्वेश्चन। देखो दोस्तों यूपीएससी आपसे जजमेंट बेस्ड क्वेश्चन ही पूछता है, चाहे वो CDS हो या फिर आपका CAPF एग्जाम हो, राइट। यूपीएससी आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछता रहता है, तो हम आपको जजमेंट बेस्ड पे भी पीवाईक्यू करवाएंगे, लाइक एक अलग सेपरेट थीम बनाएंगे इसका एंड उसमें आपको ये क्वेश्चन प्रोवाइड करेंगे। सिर्फ आपको ये पीवाईक्यू भी नहीं प्रोवाइड होगा, साथ में ही हम क्या एड ऑन करेंगे, हम करेंगे जो केशवानंद भारती केस हो गया, गोलकनाथ केस हो गया, जैसे मेनका गांधी केस हो गया, ये सारे केसेस इंपॉर्टेंट है। तो इन फ्यूचर यूपीएससी आपसे इस पे स्टेटमेंट वाइज भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो हम इसके लिए भी प्रिपेयर रहेंगे, राइट। तो हम ऐसे भी क्वेश्चन को टैकल करेंगे। एंड देखो ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम जजमेंट बेस्ड क्वेश्चन ही आपको पेड में प्रोवाइड करेंगे, देखिए हम आर्टिकल्स को भी कवर कराएंगे। अब आर्टिकल्स हम दो तरीके से कवर कर सकते हैं, एक आपको चैप्टर वाइज ही प्रोवाइड कर दें, या फिर एक जब आपका लक्ष्मीकांत के सारे सब्जेक्ट सारे चैप्टर्स कवर हो जाएं तो हम उसके बाद जजमेंट बेस्ड क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। आर्टिकल्स, जितने भी आर्टिकल्स आपके पीवाईक्यू हैं, जो भी CAPF, CDS, NDA या स्टेट पीसीएस में आए हुए हैं, वो हम आपको एक जगह पे कंपाइल करके दे देंगे, राइट। तो इससे आप उसको बहुत इजी रिवाइज भी कर सकते हैं, इजीली अटेम्प्ट भी कर सकते हैं। ये आपको अलग प्रोवाइड करेंगे। इसी तरह हम आपको अमेंडमेंट्स की पीवाईक्यू डालेंगे, राइट, क्योंकि यूपीएससी अमेंडमेंट्स पे भी क्वेश्चन पूछता है। एंड साथ में ही जैसे इस बार CAPF 2023 में क्वेश्चन आया था state list, union list and concurrent list में, राइट। ऐसे भी क्वेश्चन यूपीएससी आपसे ऑलरेडी पूछ चुका है, तो ऐसे भी हम क्वेश्चन को टैकल करेंगे। ये सारे क्वेश्चन कब टैकल करेंगे? जब हम चैप्टर वाइज कवर कर लेंगे, उसके बाद हम ये सारे क्वेश्चन, जजमेंट बेस्ड क्वेश्चन हो गए, आर्टिकल्स हो गया, अमेंडमेंट्स हो गए एंड यूनियन लिस्ट हो गया, स्टेट लिस्ट हो गया, हम वैसे क्वेश्चन को कवर करेंगे। एंड अगर हमारे माइंड में कुछ और चीजें भी आती हैं कि हाँ ये भी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो नो डाउट हम वो भी आपको कवर करवा देंगे, राइट। एंड देखिए ये सारी चीजें आप खुद भी कर सकते हो, राइट। लेकिन बात यहाँ पे ये आती है कि अगर आप ये सारी चीजें एनालाइज करोगे, देखोगे, तो आप पढ़ोगे कब? Because CAPF के लिए 1 ईयर होता है एंड CDS के लिए 6 मंथ होता है, राइट। तो अगर आप ये सारी चीजें करने बैठोगे तो बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है ये सारी चीजें, राइट। तो इसलिए हम हैं आपके लिए, हम ये, ये सारी चीजें आपको एक जगह कंपाइल करके देंगे एंड हम बताएंगे कि आपको क्या स्ट्रेटेजी होगी एंड आपको कैसे कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कौन से टॉपिक आपको कवर अप करने हैं, राइट। देखिए हम तो रेडी हैं हमारा 110% देने के लिए, आप बस हमें अपना 80 परसेंट दीजिए 20 परसेंट मैं आपसे खुद ले लूँगा आपका राइट तो देखिए पॉलिटी के लिए हमारी यही स्ट्रेटेजी रहेगी कि हम ऐसे ही लक्ष्मीकांत फॉलो करेंगे एंड इस तरह हम थीम वाइज कवर अप करेंगे ओके तो देखिए नेक्स्ट क्या हिस्ट्री सो, अब हम देखेंगे हिस्ट्री हम कैसे कवर करेंगे राइट सो, दोस्तों हिस्ट्री में हम theme one theme two and theme three cover करेंगे राइट देखो जो थीम्स हैं उसके आपको chapter wise MCQ chapter wise PYQ and उसके एनालिसिस प्रोवाइड किए जाएँगे राइट लेकिन अगर हम स्पेक्ट्रम की बात पे आते हैं तो स्पेक्ट्रम बुक के आपको chapter wise MCQ no doubt हम आपको प्रोवाइड करेंगे। देखिए स्पेक्ट्रम से हम आपको चैप्टर वाइज पीवाईक्यू तो प्रोवाइड नहीं कर पाएँगे, लेकिन हम क्या करेंगे, स्पेक्ट्रम में कुछ थीम्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी आपको वहीं से क्वेश्चन पूछता रहता है फ्रिक्वेंटली, राइट और वो थीम्स क्या क्या हैं? वो थीम्स हैं जैसे कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हो गया, सत्याग्रह हो गया, साइमन कमीशन हो गया, गांधी एरा हो गया, मॉडरेट एंड एक्सट्रीमीज हो गए, सभाज उनके फाउंडर हो गए, न्यूज़पेपर हो गए, एंड उसके बाद रिवॉल्ट्स हो गए। तो ये सारे कुछ ऐसे थीम्स होते हैं जो कि यूपीएससी इसी में से क्वेश्चन पूछता है तो इसी में से पूछता है, राइट तो हम स्पेक्ट्रम को ऐसे थीम वाइज कवर करेंगे। तो चैप्टर वाइज हम आपको एमसीक्यू तो इसके देंगे ही देंगे, एंड इसके थीम वाइज पीवाईक्यू हम आपको कवर कराएँगे, राइट तो दोस्तों यूपीएससी आपसे कीवर्ड रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछता रहता है, चाहे जैसे कि ट्रेड हो, रिलीजन्स हो, एडमिनिस्ट्रेशन हो, राइट जैसे आप देख सकते हैं सीएससी में हो गया, CDS में हो गया, CAPF में हो गया, राइट तो ओनली AiMERS ने ऑलरेडी आपके लिए 40 पीवाईक्यू कंपाइल करके एक पेज पे रख दिया है, राइट देखिए ओनली AiMERS अभी से ही आपके लिए वर्क करना स्टार्ट कर दिया है कि हम एक सिस्टमेटिक वे में और एक बेस्ट वे में चीज़ों को रिप्रेजेंट करें आपके सामने एंड एक बेस्ट तरीके का एमसीक्यू एंड चीज़ें आपको प्रोवाइड करें, राइट देखिए चाहे वो CAPF एग्जाम हो, चाहे वो CDS एग्जाम हो, ओनली AiMERS तो अपना बेस्ट देगा, राइट सो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है? ज्योग्राफिक, राइट देखिए ज्योग्राफी के लिए हम लोग ninth, tenth, eleventh and twelfth की बुक को फॉलो करेंगे, राइट एंड कैसे फॉलो करेंगे? देखिए जैसे पिछले बैच में हमने ज्योग्राफी को कवर किया था, लाइक ये जो नाइन्थ की एंड जो इलेवेंथ की बुक है, ये इसके जब आप चैप्टर्स देखोगे चैप्टर्स सेम है, राइट इस तरह आप जब टेंथ एंड ट्वेल्थ की बुक को देखोगे कुछ चैप्टर्स इसके सेम है, तो हम उसको कंबाइंड करके पढ़ेंगे, राइट ये नहीं कि पहले नाइन्थ के लिए फिर हम अलग से ट्वेल्थ की एक बुक कंप्लीट करें, नहीं, जो चैप्टर सेम है हम उसको साथ में ही लेके चलेंगे तो सिस्टमेटिक वे में एक अच्छे से वे में आपकी चीज़ें कंप्लीट हो जाएगी एंड आपको अच्छे से हर एक टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग होगी, ओके तो ज्योग्राफिक में भी आपको chapter wise MCQ, PYQ and PYQ analysis provide किए जाएंगे, ओके एंड देखिए अब ऐसा है कि हमने बुक को तो कवर कर लिया, लेकिन यूपीएससी आपसे मैप बेस्ड क्वेश्चन भी तो पूछता है। अब ये भी तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम आपको प्रोवाइड करें, तो जी हाँ हम करेंगे। एंड लाइक यूपीएससी आपसे पोर्ट्स पे क्वेश्चन पूछता है, माउंटेन हो गया, वॉल्केनोज हो गए, इंडियन स्टेट बाउंड्रीज बहुत इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी आपसे लैंडलॉक स्टेट्स पूछने लगा कौन से होते हैं, राइट। तो हम इसको भी टैकल करेंगे। ऐसा नहीं है कि बस इतने ही टॉपिक्स हैं, और भी टॉपिक्स हैं। जब हम ज्योग्राफी स्टार्ट करेंगे तब हम वो भी चीज़ें आपको बताएंगे हम और क्या-क्या करने वाले हैं। एंड अगर आपको देखना है कितने सारे क्वेश्चन यूपीएससी आपसे पोर्ट्स पे पूछा है तो आप एक हमारी इस वीडियो को देख सकते हैं। एंड देखिए यूपीएससी कैसे आपको क्वेश्चन में ट्विस्ट एंड टर्न्स दे सकता है, ये भी फर्दर यूपीएससी और कैसे क्वेश्चन फ्रेम कर सकता है। जब आप, जब आप ये वीडियो देखेंगे ना तब आपको समझ में आएगा, राइट। तो आप इस वीडियो देख लीजिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने ही मिलेगा, राइट। चाहे आप Only AiMers का पेड ग्रुप ज्वाइन कर रहे हो या कोई फर्दर पेड ग्रुप ज्वाइन कर रहे हो कोई और इंस्टीट्यूट का, राइट। तो ज्वाइन करने से पहले दो चीज़ का ध्यान रखना, एक तो वो कैसे एमसीक्यू फ्रेम करते हैं एंड क्या वो हॉलिस्टिकली सारे एस्पेक्ट को कवर कर रहे हैं जो कि एक एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, राइट। देखिए एमसीक्यू की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है because ये आपकी नॉलेज एंड आपको ये बताता है कि इन डेप्थ आपको कितना नॉलेज है वो चीज़ की, क्लियरिटी कितनी हो टॉपिक की। Because easy MCQ तो हर कोई सॉल्व कर लेता है। एमसीक्यू का मतलब ये होता है कि आप वो एमसीक्यू में अटको, आपको सोचने पे मजबूर करना चाहिए वो एमसीक्यू कि हाँ मैं यहाँ पे गलती कर रहा हूँ या फिर यहाँ पे ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं, राइट। एंड अगर आपको Only AiMers के बारे में जानना है कि हम कैसे एमसीक्यू को फ्रेम करते हैं, तो हमने ऑलरेडी हमारे पेड ग्रुप में बहुत सारे एमसीक्यू पोस्ट करके रखे हैं ज्योग्राफी के, साइंस के, हिस्ट्री के। तो आप एक ब्रीफ ओवरव्यू ले सकते हो कि हम कैसे क्वेश्चंस आपको हमारे पेड ग्रुप में प्रोवाइड करने वाले हैं, राइट। तो देखो नेक्स्ट सब्जेक्ट है हमारा साइंस, राइट। हम साइंस के लिए एनसीईआरटी की क्लास नाइन्थ एंड टेंथ की बुक को फॉलो करेंगे, राइट। एंड उसके हम आपको chapter wise MCQ, chapter wise PYQ and chapter wise PYQ analysis भी प्रोवाइड करेंगे, राइट। एंड देखिए आपकी नाइन्थ की बुक में ना एक चैप्टर है why do we fall ill, और वहां पे वहां से ना आपको यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है, लेकिन वो डिजीज पे क्वेश्चन पूछता है। वेट मैं आपको दिखाता हूं। देखिए ये हमारा पेड ग्रुप है, राइट। यहाँ पे देखिए हमने इस बार आपको थीम वाइज कवर किया था, लाइक थीम वाइज हमने science, geographic, polity and history cover किया था। जितनी भी इंपॉर्टेंट थीम होते हैं जहां से यूपीएससी क्वेश्चन पूछता है, जैसे डिजीज हो गए, कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर हो गया, साउंड वेव हो गया, प्लांट टिश्यूज हो गए, इसी तरह ज्योग्राफिक के हो गए, आप देख सकते हैं। हमने थीम वाइज इस बार कवर किया था आपके लिए, लेकिन बहुत बच्चों के मैसेज आ रहे थे हमारे पास, सर प्लीज चैप्टर वाइज लेके आइए। तो इस बार हम आपको चैप्टर वाइज प्रोवाइड करेंगे। नो डाउट ये जो सीरीज होगी चैप्टर वाइज जो इनिशिएटिव है हमारा, ये आपको नेक्स्ट लेवल लेके जाएगा, because आपको पता चलेगा कि हाँ यूपीएससी चैप्टर वाइज कैसे क्वेश्चंस फ्रेम करता है आप एग्जाम में, राइट। एंड साइंस हम ऐसे कवर करेंगे, राइट। देखिए साइंस के हम बहुत सारे एमसीक्यू एंड बहुत सारे पीवाईक्यू आपको प्रोवाइड करेंगे, because no doubt UPSC आपसे 29 टू 30 क्वेश्चन पूछता है, चाहे वो CAPF एग्जाम हो या फिर CDS हो, राइट। तो साइंस आपके एग्जाम में पूरी की पूरी गेम चेंज कर सकता है अगर आपका साइंस स्ट्रांग है तो। तो हम साइंस पे बहुत अच्छे से फोकस करने वाले हैं, ओके। तो देखिए अब आता है अपना इकोनॉमिक। तो इसके लिए हम दो बुक फॉलो करेंगे, माइक्रो एंड मैक्रो। एंड देखा जाए तो यूपीएससी आपसे मैक्रो पे ही बहुत सारे क्वेश्चन पूछता है, राइट। एंड लेकिन इसके हम आपको सिर्फ पीवाईक्यू प्रोवाइड करेंगे, राइट। इसके हम थीम वाइज लेके चलेंगे, जैसे हो गया बजट हो गया, इन्फ्लेशन हो गया, एंड जैसे यूपीएससी आपसे 5 ईयर प्लान पे क्वेश्चन पूछने लगा है तो हम इसको भी होलिस्टिकली कवर करेंगे, राइट। एंड ऐसे और भी टॉपिक होंगे जो कि हम कवर करेंगे इकोनॉमिक के लिए, राइट। सो अब हम आते हैं हमारे करंट अफेयर पे। देखिए CAPF के लिए आपको 1 ईयर के मिलेंगे, CDS के लिए 6 मंथ के लिए मिलेंगे, रेगुलर मिलेंगे एंड मंथ वाइज मिलेंगे। एंड साथ में हम इसको इंडेक्स वाइज कवर करेंगे, राइट। अवार्ड का अलग सेक्शन बनेगा, स्पोर्ट्स का अलग बनेगा, डिफेंस का अलग बनेगा, इंटरनेशनल का अलग बनेगा, राइट, स्कीम्स के अलग बनेंगे। ऐसे और भी अलग अलग सेक्शन से हम कवर करेंगे अपने करंट अफेयर को, राइट। तो देखिए अब आपको क्या क्या मिलेगा हमारे पेड ग्रुप में। देखिए चैप्टर वाइज एमसीक्यू तो मिलेंगे, चैप्टर वाइज पीवाईक्यू हाँ मिलेगा, चैप्टर वाइज पीवाईक्यू एनालिसिस हाँ मिलेंगे, राइट। एंड प्लस आपको जब भी आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो चाहे CAPF हो चाहे CDS हो, आपको इन दोनों के लिए रिवीजन बैच भी मिलेगा, राइट। तो आपको रिवीजन के लिए भी कहीं नहीं जाना है, हम खुद ही आपका रिवीजन करवाएंगे, ओके। एंड साथ में ही आपको, आपको दो टेस्ट सीरीज मिलेगी, राइट। दो टेस्ट सीरीज मिलेगी, एक दो टेस्ट सीरीज आपको CAPF के लिए मिलेगी एंड दो टेस्ट सीरीज आपको CDS के लिए मिलेगी, राइट। एंड देखिए हम सिर्फ दो क्यों करवा रहे हैं सिर्फ, because देखिए आप ऑलरेडी बहुत सारे एमसीक्यू सॉल्व कर चुके होंगे, बहुत सारे पीवाईक्यू सॉल्व कर चुके होंगे, राइट। देखिए टेस्ट सीरीज काम क्या आती है, टेस्ट सीरीज आपका टाइम मैनेजमेंट के काम आती है कि आप टाइम पे अपने पेपर कंप्लीट कर पा रहे हो कि नहीं, सारे क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर पा रहे हो कि नहीं, राइट। हमारा मेन फोकस रहेगा एमसीक्यू एंड पीवाईक्यू पे। अगर आपने ये दो को अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लिया एंड कवर कर लिया ना, नो डाउट आप बहुत अच्छे परफॉर्म करने वाले हो अपने एग्जाम में, राइट। देखिए फर्दर प्राइस क्या होगी ग्रुप की, एंड ग्रुप आपका 10 सितंबर के बाद स्टार्ट होगा, right. Price and further details आप हमारे Only AiMers में प्रोवाइड कर दी जाएगी, राइट। ओके, तो थैंक यू गाइस।